बीजेपी सांसद साक्षी महाराज ने R9tv से क्या कुछ खास बातचीत की है, चलिए आपको सुनाते हैं।
महाराज साक्षी महाराज हमारे साथ है। महाराज जी, गंगा यात्रा, क्या कुछ सरकार की तरफ से संदेश देने की कोशिश?
नमामि गंगे भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री और बहुत चिंतित हैं वो उसको लेके कि गंगा अविरल, निर्मल, पूरी तरह शुद्ध हो। और भारतीय संस्कृति में गंगा का जो महत्व है, उसके प्रति जो आकर्षण है, उसके अनुरूप गंगा की पवित्रता हो, इसको लेके सरकार बहुत चिंतित है। बार बार जो यात्रा है उसमें एक संदर्भ ये भी होता है कि प्रारंभ से लेकर अंत तक देखना कहाँ क्या स्थिति है, फिर रिपोर्ट बना करके सरकार को देना। और इसीलिए सरकार ने, मुझे लगता है, जल शक्ति मंत्रालय का गठन किया है और स्वयं मोदी जी इसकी चिंता करते हैं, समय समय पर जानकारी लेते रहते हैं। तो अच्छा कदम है, अच्छा प्रयास है, उसकी प्रशंसा की जानी चाहिए।
महाराज जी, प्रियंका गांधी यूपी में खासतौर पर इंटरेस्ट ले रही है और सीएए और एनपीआर का जो लोग विरोध कर रहे थे, पुलिस द्वारा उनका शोषण किया गया, अब प्रियंका गांधी मानवाधिकार आयोग की बात कर रही है।
प्रियंका गांधी पूरी कांग्रेस को चुल्लू भर पानी में डूब के मरना चाहिए। जब तुम्हारे नाना ने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने देश का बंटवारा कराया था, करोड़ों हिंदुओं का कत्लेआम कर दिया गया, तब कांग्रेस मानवाधिकार आयोग क्यों नहीं गई थी? इंदिरा गांधी ने इसी बोट क्लब पर दसियों हजार साधु सन्यासियों को गोलियों से उड़वा दिया था, आप मानवाधिकार आयोग क्यों नहीं गए थे? तुम्हारे ही बाप राजीव गांधी ने हजारों सिखों का कत्लेआम, नरसंहार कर दिया था, आप मानवाधिकार आयोग क्यों नहीं गए थे? 1990 में लाखों कश्मीरी पंडितों को कश्मीर से निकाल दिया गया, हजारों को मार दिया गया, आप मानवाधिकार आयोग क्यों नहीं गए? तो आज आप मानवाधिकार आयोग की बात करते हैं, जरा अपनी तरफ देखिए कि कांग्रेस का इतिहास क्या रहा है। कांग्रेस ने इस देश का विभाजन किया, आज फिर कांग्रेस इस देश के विभाजन की बात करती है। कांग्रेस उनके साथ खड़ी है जो देश के टुकड़े करना चाहते हैं।
साक्षी महाराज जो साफ तौर पर कह रहे थे कि बीजेपी इस बात की चिंता करती है कि आखिरकार देश का क्या होगा।